ये एक रिवीजन लेक्चर है। जितनी भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं उस इम्पॉर्टेंट चीज़ों को हम लोग कैसे समराइज़ कर पाते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक होगा वो होगा बिहार की बिहार की भूआकृतिक संरचना। दूसरा जो टॉपिक होगा वो होगा बिहार का भूआकृतिक इतिहास, कि कौन से चट्टान का निर्माण किस समय हुआ है, इसके बारे में देखेंगे। तो एक घंटे के अंदर विद इन ए आवर आप आधा ज्योग्राफी, bihar geography को आप रिवाइज कर पाएंगे। और इस भागों को हम लोग वितरिकाएं कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं, वितरिकाएं कहते हैं। सबसे ऊपर क्या हो गया? पर्वतीय भाग, फिर क्या हो गया? मैदानी भाग, और मैदानी भाग के मैदानी भाग, और सबसे लास्ट में क्या हो गया आपको पठारी भाग। हेलो एवरीवन, PERFECTION IAS में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, पिछले दो दिनों से मैं लगातार आपसे रिवीजन के बारे में चर्चा कर रहा हूं और आज हम उस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए ये समझेंगे कि कैसे रिवीजन किया जाए, क्विक रिवीजन किया जाए। और उसके लिए मैं आपको एक रिवीजन का एक लेक्चर भी लूँगा जो कि बेसिकली बिहार से संबंधित होगा, और इसमें मैं लगभग सारे फिजिकल फीचर्स को इंक्लूड करूँगा और देखेंगे कि कैसे बीस, पंद्रह से बीस मिनट में हम लोग इन सारी चीज़ों को एक बार रिवाइज कर पाते हैं। और इससे आप सारे सब्जेक्ट्स में, सारे टॉपिक्स में आप इसी तरीके से चीज़ों को मर्ज करते जाएं और अपने रिवीजन को और थोड़ा सा फास्ट करें। मैं आपको फिर से बोल दूं कि ये एक रिवीजन लेक्चर है, पूरा एक डिटेल्ड लेक्चर नहीं है, एक रिवीजन लेक्चर है। और इसके अंतर्गत हम लोग बस यही देखेंगे, यही करेंगे कि जितनी भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं उस इम्पॉर्टेंट चीज़ों को हम लोग कैसे समराइज़ कर पाते हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो चार मैं टॉपिक्स को यहाँ पर समराइज़ करने का कोशिश करूँगा और उन चार टॉपिक्स के बारे में बताऊँ। सबसे पहला जो टॉपिक होगा वो होगा बिहार का, सबसे पहला जो टॉपिक होगा वो होगा बिहार की बिहार की भूआकृतिक संरचना। भूआकृतिक संरचना का अर्थ क्या होता है कि बिहार में कौन-कौन सी संरचनाएं हैं, पठार कहाँ पे है, पहाड़ कहाँ पे है, मैदान कहाँ पे है, कि, किसका ये भाग है, कैसे इनका निर्माण हुआ, इन सभी के बारे में। तो जो सबसे पहला टॉपिक होगा वो बिहार की भूआकृतिक संरचना। दूसरा जो टॉपिक होगा वो होगा बिहार का भूआकृतिक इतिहास, कि कौन से चट्टान का निर्माण किस समय हुआ है, इसके बारे में देखेंगे। थर्ड जो टॉपिक होगा वो क्या होगा आपका, वो होगा कि अपवाह तंत्र कैसे को कैसे इसके साथ मर्ज करेंगे। और फोर्थ जो टॉपिक होगा वो अपना होगा सॉइल। और देखेंगे कि चारों चैप्टर्स को हम लोग कैसे मर्ज करते हैं और इससे क्रक्स निकालते हैं और फिर बाद में सिर्फ सिंपल फैक्ट ऐड कर देंगे तो एक घंटे के अंदर विद इन ए आवर आप आधा ज्योग्राफी, bihar geography को आप रिवाइज कर पाएंगे। समझते हैं चीज़ों को। तो सबसे पहले आज हम लोग देखने चल रहे हैं बिहार की भूआकृतिक संरचना को। तो भूआकृतिक संरचना का अर्थ क्या है? बिहार की भूआकृतिक संरचना। तो भूआकृतिक संरचना जो है इसका अर्थ क्या है, इसको समझते हैं।
भूआकृतिक संरचना। इस भूआकृतिक संरचना को अगर हम लोग देखें तो इस भूआकृतिक संरचना के अंतर्गत कौन-कौन से भाग आते हैं? पर्वतीय भाग, दूसरा पठारी भाग और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मैदानी भाग। ये तीन भाग यहाँ पर सम्मिलित हैं। अब कॉन्सेप्ट समझेंगे कि अगर हम लोग देखें तो पर्वतीय भाग है कहाँ पे, तो ये वाला जो सेशन है, ये वाला जो सेक्शन है अपना, जो कि बिल्कुल पश्चिमी चंपारण के नदर्न साइड में है, नॉर्थ वेस्ट साइड में है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? पर्वतीय भाग कहते हैं। और ये जो पर्वतीय भाग है ये बेसिकली किसका विस्तार है? तो ये पर्वतीय भाग जो है वो शिवालिक का विस्तार है। तो प्रश्न ये उठता है कि शिवालिक कैसे यहाँ पर आया? तो शिवालिक का विस्तार कैसे हुआ? तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि यहाँ पर ट्रांस हिमालय है, निश्चित रूप से आप लोगों को याद होगा। और उसके बाद ट्रांस हिमालय के बाद क्या है कि यहाँ पर ग्रेट हिमालय है, और ग्रेट हिमालय के बाद क्या है यहाँ पर, तो मिडिल हिमालय है, मध्य हिमालय, और मध्य हिमालय के बाद यहाँ पर क्या है, शिवालिक से। ठीक है, तो इसी शिवालिक का जो विस्तार है बिहार में, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, शिवालिक का जो विस्तार है, इस विस्तार को बिहार का पर्वतीय भाग कहते हैं। और इस पर्वतीय भाग के तीन सेक्शंस हैं। तो कौन-कौन से तीन सेक्शंस हैं सो देखोगे। सबसे नॉर्थ में जो सेक्शन है, सबसे नॉर्थ में जो सेक्शन है, उस सेक्शन को हम लोग सोमेश्वर श्रेणी कहते हैं, जो सबसे नॉर्थ में है। उसके बाद सोमेश्वर श्रेणी के जस्ट नीचे आप देखेंगे कि एक घाटी है, जिस घाटी का नाम है हरहा घाटी। और उसके दक्षिण में अगर हम लोग देखेंगे तो पहाड़ियों का क्रम है, जिसे छोटे-छोटे पहाड़ियों का क्रम है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग रामनगर दून कहते हैं, रामनगर दून कहते हैं। और मैं फिर से बता दूं कि ये सभी जो है वो किसका विस्तार है, ये सभी का सभी शिवालिक का विस्तार है। अब एक कॉन्सेप्ट समझना आप लोग कि जब एक शिवालिक का विस्तार है तो आप लोगों को फिजिकल ज्योग्राफी में मैंने कभी ना कभी पढ़ाया होगा या आप लोगों ने पढ़ा होगा कि शिवालिक का जब विस्तार है तो शिवालिक के बाद क्या होता है, तो बड़े-बड़े चट्टानी टुकड़े जो होते हैं वह पर्वत पदीय क्षेत्रों में जाकर जमा हो जाते हैं, बड़े-बड़े चट्टानी टुकड़े। तो अब जब बड़े चट्टानी टुकड़े जमा होंगे तो उन चट्टानी टुकड़ों के पास जो जल प्रवाहित होगा, है ना, उस जल का क्या होगा, वो जल कई भागों में बढ़ जाएगा। और इस भागों को हम लोग वितरिकाएं कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं, वितरिकाएं कहते हैं। और ये जो स्थलाकृति बनेगी, इस स्थलाकृति को, ये जो स्थलाकृति बनेगी, इस स्थलाकृति को क्या कहा जाता है, भावर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, भावर कहा जाता है। जैसे जैसे हम लोग पर्वत से दूर जाते जाएंगे, जो चट्टानी कण होंगे वो चट्टानी कण क्या होते जाएंगे, छोटे होते जाएंगे, है कि नहीं। पहले बड़े चट्टानी कण, क्योंकि बड़े चट्टानी कण हैं उनको परिवहन करने में, उनको अब आगे बढ़ने में क्या होगा, मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, इसलिए वो पहले डिपॉजिट हो जाएंगे और जो छोटे-छोटे चट्टानी कण हैं वो आगे बढ़ते जाएंगे। तो इसके बाद आप देखेंगे कि जो चट्टानी कण होंगे वो छोटे-छोटे होंगे और इन छोटे-छोटे चट्टानी कणों को हम लोग जहाँ पर जल फिर से आ जाएगा उसको हम लोग क्या कहते हैं, तराई कहते हैं। कौन सा रीजन कहते हैं? तराई रीजन कहते हैं। और इसके बाद जहाँ बाढ़ का पानी हर वर्ष आएगा उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग बाढ़ का पानी हर वर्ष आएगा उसे हम लोग खादर कहते हैं, यानी कि नया जलोढ़ कहते हैं, नया जलोढ़, न्यू एलुवियम। और जहाँ बाढ़ का पानी बिल्कुल नहीं आता है, कभी बहुत सालों के बाद आता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं। ठीक है, अब इस कॉन्सेप्ट से ये जो चारों चीज़ें हैं ये क्या हैं, पहले तो पर्वत था और ये जो चारों चीज़ें हैं बांगर यानी कि पुराना जलोढ़, ये चारों चीज़ें क्या हैं, पुराना जलोढ़, ये चारों चीज़ें क्या हैं, ये चारों चीज़ें मैदानी भाग हैं। तो आपने देखा सबसे पहले कि यहाँ पर्वतीय भाग है और पर्वत के बाद क्या है, मैदानी भाग है। कॉन्सेप्ट समझेंगे सभी लोग। तो पर्वतीय भाग आपने देख लिया था और पर्वतीय भाग के बाद आप देखेंगे कि ये जो पूरा सेक्शन है, ये जो पूरा भाग है, बिल्कुल टिप तक का जो भाग है, ये भाग जो है मैदानी भाग है, है ना। तो मैदानी भाग में सबसे पहला जो भाग है, यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हैं, ये मैदानी भाग जो है ये है भाबर। कौन सा भाग है? भाबर। और इस भाबर के जस्ट दक्षिण में आप देखेंगे, मैं इसको दूसरे कलर से डिनोट कर देता हूं, यहां से लेकर बिल्कुल ये पूरा सेक्शन जो है आप देखेंगे कि ये जो भाग है ये कौन सा भाग है, तराई का भाग है। तो पहले आपने भावर देखा और भावर के जस्ट नीचे एकदम नैरो विड्थ में 8 से 10 किलोमीटर की पट्टी में आप देखेंगे कि तराई का रीजन है। और आप देख रहे होंगे कि सबसे पूर्व में इसकी चौड़ाई जो है वो क्या है, सबसे ज़्यादा है। इसीलिए आप देखते हैं कि किशनगंज में जो इसकी चौड़ाई होती है वो क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है। उसके बाद आपने देखा कि जो मैदान है, इस मैदान का निर्माण किसके कारण होता है, तो नदियों के आधार पर होता है। तो जैसे जैसे जहां जहां नदियां बहेंगी उन नदियों के आधार पर मैदानों का निर्माण होगा। तो ये जो पूरा मैदान है, इस मैदान को गंगा नदी बिल्कुल दो भागों में विभाजित करती है और इस उत्तर वाले भाग को हम लोग उत्तर गंगा का मैदान कहते हैं, उत्तर गंगा का मैदान, और दक्षिण वाले भाग को हम लोग दक्षिण गंगा का मैदान कहते हैं। उत्तर वाले भाग को क्या कहते हैं हम लोग, उत्तर गंगा का मैदान, और दक्षिण वाले भाग को हम लोग क्या कहते हैं, दक्षिण गंगा का मैदान कहते हैं। अब इसको नदियों के आधार पर इसको देखते हैं कि कैसे आपने इसको पढ़ना है। अब ध्यान से समझना, यहाँ पर आप दो रिवर्स देख रहे हो, क्योंकि मैदान का निर्माण जो हुआ वो किसके कारण हुआ है, नदियों के कारण हुआ है, नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेपण के कारण हुआ है। तो चूंकि जब हिमालय का फॉर्मेशन हो रहा था तो यहाँ एक डिप्रेशन बन गया था और उसी डिप्रेशन में अवसादों का जो निक्षेपण हुआ, उसी अवसादों के निक्षेपण से किसका निर्माण हुआ है, मैदान का निर्माण हुआ है। तो मैदान का निर्माण हुआ तो देखोगे यहाँ पर एक नदी बह रही है, इस नदी का क्या नाम है, घाघरा। अब देखो किसका रिवीजन हो रहा है, अब आपका नदी का रिवीजन हो रहा है। तो घाघरा नदी, और इसके आगे आप देख रहे होगे कि एक नदी होगी जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, गंडक नदी।
तो घाघरा और गंडक के बीच का जो मैदान होगा उसे हम लोग कौन सा मैदान कहेंगे, घाघरा गंडक का दोआब कहेंगे। ठीक है, घाघरा नदी और घाघरा नदी के बाद में क्या है, गंडक नदी। दूसरा आप देख रहे हैं कि गंडक नदी और बागमती नदी दिख रहे हैं आप लोग को, गंडक नदी और बागमती नदी, तो इनके बीच का जो दोआब होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, गंडक बागमती दोआब कहेंगे। सिमिलरली आप देख रहे होंगे बागमती नदी के बाद यहाँ पर कमला बलान नदी है, तो इनके बीच का बागमती और कमला के बीच का जो मैदान होगा उसे हम लोग क्या कहते हैं, बागमती और कमला का दोआब कहते हैं, बागमती और कमला का दोआब कहते हैं। उसके बाद आप देख रहे होंगे कि कमला नदी और कोसी नदी है, क्योंकि कोसी का आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, कई दिशाओं से प्रवाह होता है, तो इसके बीच कमला और कोसी का जो मैदान के बीच का जो दोआब है उसको हम लोग कमला कोसी दोआब कहेंगे। और इसके बाद आप देख रहे होंगे कि ये कोसी है और यहाँ पर महानंदा है, तो कोसी और महानंदा, तो इनके बीच का जो दोआब होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, कोसी महानंदा का मैदान कहेंगे। कितना आसान है आपको बस। और यहाँ से क्या हुआ कि मैदान के साथ साथ आपने किसका भी रिवीजन कर लिया, नदी का भी। ठीक है, तो अभी मैं मैं फिर से बोल दूँ कि फैक्ट्स मैंने ऐड नहीं किया, ये पूरा लेक्चर नहीं है, डिटेल लेक्चर नहीं है, मैं आपको रिवीजन के थ्रू बता रहा हूँ कि कैसे करना है रिवीजन। ठीक है, तो सबसे पहला घाघरा गंडक दोआब हो गया, गंडक बागमती का दोआब हो गया, उसके बाद क्या हो गया, बागमती कमला का दोआब हो गया, कमला, उसके बाद क्या देखा, कोसी महानंदा का दोआब हो गया। तो इस तरीके से आपने उत्तर गंगा के मैदान को पढ़ लिया, उत्तर बिहार के मैदान को पढ़ लिया। सिमिलरली अब दक्षिण बिहार के मैदान को देखें तो इनका भी जो क्लासिफिकेशन है वो क्लासिफिकेशन किसके आधार पर किया गया, इनका भी जो क्लासिफिकेशन किया गया वो भी बहुत हद तक आप देखेंगे कि इनका भी क्लासिफिकेशन नदियों के आधार पर है। तो यहाँ से एक नदी बह रही है, इस नदी का नाम है सोन नदी, है ना, सोन नदी। और सोन नदी के वेस्ट में यहाँ पर देखेंगे नीचे पर्वत है और इस सोन नदी के वेस्ट में जो भाग है इसको हम लोग बोलते हैं शाहाबाद का मैदान। कौन सा मैदान कहते हैं बोलो, शाहाबाद का मैदान। यहाँ कर्मनाशा नदी है और यहाँ सोन नदी है, इन दोनों के बीच का जो मैदान है इस मैदान को हम लोग क्या बोलते हैं, शाहाबाद का मैदान बोलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर बक्सर का क्षेत्र होगा, है ना, कैमूर का क्षेत्र होगा, भोजपुर का क्षेत्र होगा, तो इसको हम लोग कौन सा मैदान कहते हैं, शाहाबाद का मैदान कहते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ एक बड़े त्रिभुजाकार स्थलाकृति के रूप में, त्रिभुजाकार स्ट्रक्चर के रूप में आप देखेंगे कि ये दक्षिण बिहार का मैदान है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मगध का मैदान भी कहते हैं। और इसके अंतर्गत आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जैसे कि गया हो गया, है ना, आपको औरंगाबाद हो गया, तो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स, पटना हो गया, तो इसको हम लोग मगध का मैदान कहते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर एक सॉसर शेप स्ट्रक्चर में, एक तस्तरी नुमा स्थलाकृति में आपको पानी हमेशा जमा हुआ क्षेत्र मिलेगा। निश्चित रूप से आपने मोकामा टाल का नाम सुना होगा। टाल एक अपभ्रंश है जिसकी उत्पत्ति तालाब से हुई है। और तालाब कैसे यहाँ बना इसके बारे में बताता हूँ। पहले तो एक समझे कि ये जो टाल है, ये जो टाल है, ये टाल एक सॉसर शेप स्ट्रक्चर है, एक तस्तरी नुमा स्थलाकृति है, तस्तरी नुमा स्थलाकृति। प्रश्न ये उठता है कि तस्तरी नुमा का मतलब क्या है? मतलब क्या है कि दोनों तरफ जो भाग हैं वो उठे हुए हैं और बीच का जो भाग है वो डिप्रेस्ड है। तो आप देखेंगे कि गंगा नदी के द्वारा अवसादों के निक्षेपण से इसका दक्षिणी भाग जो है वो क्या होता है, उठ जाता है। और इसके दक्षिण में आप देखेंगे कि यहाँ पर पठारी भाग आपको दिख रहा होगा निश्चित रूप से, ये जो पठारी भाग है, इस पठारी भाग के कारण, ये पठारी भाग जो दिख रहा है, इस पठारी भाग के कारण इधर की भी जो ऊंचाई है वो ज़्यादा है। तो आप कॉन्सेप्ट समझना, दोनों तरफ ऊंचाई ज़्यादा है और ऊंचाई ज़्यादा होने के कारण बीच में जो है एक डिप्रेशन, एक क्षेत्र बन जाता है, डिप्रेशन का क्षेत्र, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, टाल का मैदान। और आपने मोकामा बड़हिया टाल का नाम सुना होगा, ये विश्व का सबसे बड़ा टाल क्षेत्र है, मोकामा बड़हिया टाल, ठीक है। और इसको अगर हम लोग देखें तो आप देख सकते हैं कि बक्सर से लेकर ये बांका तक जो है वो फैला हुआ है, काफ़ी लंबे डिस्टेंस में वो फैला हुआ है। इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर एक क्यूल नदी बहती है और जहाँ पर क्यूल नदी बहेगी वहाँ पर जो होगा, क्यूल नदी बहेगी वहाँ पर जो मैदान होगा वो क्यूल का मैदान होगा और क्यूल का मैदान। और जहाँ पर आपको बांका और भागलपुर के क्षेत्र में जो आप देखेंगे कि यहाँ पर चंदन नदी बहती है, जिसको हम लोग चंदन का मैदान कहते हैं। कहने का तात्पर्य है कि नदियों के आधार पे और कुछ स्थलाकृतिक विशेषताओं के आधार पर हमने उत्तर और दक्षिण के पूरे मैदान को क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब आप क्या करो कि अपने नोट्स में इस तरीके से क्लासिफिकेशन करते जाओ, ठीक है। मैं क्यों क्लासिफिकेशन की बात कर रहा हूँ सो समझो। जैसे आपने क्या लिखना है कि भू, बिहार की भू आकृति, कॉन्सेप्ट समझना, बिहार की भू आकृति। और भू आकृति लिखकर आपने क्या किया कि भू आकृति में क्या क्या मुख्य रूप से पाया गया, तो पहला तो क्या हो गया, पर्वतीय भाग। और ये जो पर्वतीय भाग है ये आपने देखा कि ये किसका विस्तार है, शिवालिक का विस्तार है। किसका विस्तार है, शिवालिक का। दूसरा पर्वतीय भाग के बाद दूसरा जो आपने देखा वो आपने देखा मैदानी भाग। और मैदानी भाग जो है आपने देखा कि इसका जो निर्माण है वो किसके आधार पर हो रहा है, मैदानी भाग। और इसका निर्माण जो हो रहा है वो किसके आधार पर हो रहा है, नदियों के आधार पर। और इसके भी दो भाग हो गए, उत्तर बिहार का मैदान, उत्तर बिहार का मैदान, और दूसरा जो है वो क्या है, दक्षिणी बिहार का मैदान। उत्तर बिहार का मैदान और दूसरा क्या है, दक्षिणी बिहार का मैदान, है ना, समझ रहे हैं। और तीसरा जो भू आकृति है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पठार बोलते हैं। अब पठार के बारे में समझते हैं कि पठार क्या क्या है, इसको थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। तो पठार अगर आप देखेंगे तो पठार जो है यहाँ पर दो प्रकार के पठार हैं। एक जो पठार है, एक जो पठार है वो क्या है, कैमूर का पहाड़ियाँ जिसको कहते हैं। और ये दूसरे क्रम का चट्टान है। मैं अभी जैसे ही आपको भू आकृतिक इतिहास पढ़ाऊंगा उस समय आपको बताऊंगा। ये कैमूर का पठार है और दूसरा जो है कैमूर के पठार के बाद ये जो है ये छोटा नागपुर का विस्तार है, जिसको बिहार के विभिन्न रीजन में अलग-अलग नामों से जाना गया है। तो अगर हम लोग फिर से अपने चार्ट को प्रिपेयर करें तो पठार के अंदर भी बिहार में दो प्रकार के पठार हो गए। एक जो पठार है, एक जो पठार है इसे हम लोग कहते हैं कैमूर का पठार, कैमूर का पठार, और दूसरा जो पठार है कैमूर का पठार, और दूसरा जो पठार है इस पठार को हम लोग क्या कहते हैं, छोटा नागपुर का पठार। और अब फिर से हम लोग इनको क्या कर सकते हैं, अगेन इसको क्लासीफाई कर सकते हैं हम लोग। जैसे कि जो शिवालिक का भाग था, इस शिवालिक के भाग के तीन पार्ट हो गए। सबसे नॉर्थ में जो था, सबसे नॉर्थ में जो था उसका क्या नाम था, सबसे जो नॉर्थ में था उसको हम लोग क्या कहते हैं, सोमेश्वर श्रेणी, सोमेश्वर श्रेणी, ठीक है ना। उसके बाद हमने देखा कि उसके बाद जो था उसको हमने क्या कहा, हरहा घाटी। याद करते चलना, देखो कैसे रिवाइज करेंगे। और सबसे लास्ट, और ये लास्ट में ये वाला चार्ट आपको बनाना जरूरी है, आपके नोट्स में होगा ही। और सबसे लास्ट में जो था उसको हमने देखा था, उसका नाम था रामनगर दून, रामनगर दून। उत्तर बिहार का जो मैदान था इसके भी कई भाग थे, उत्तर बिहार के मैदान के कई भाग थे। मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड में कर लेता हूँ कि मैदानी भाग जो था, क्योंकि इसमें कई सारे हैं पॉइंट्स, तो इसके उत्तर बिहार का मैदान का कई भाग था और वो कौन-कौन से थे सो देखते हैं। सबसे पहला क्या देखा था हमने, घाघरा, घाघरा गंडक दोआब, ठीक है। फिर हमने क्या देखा, गंडक बागमती दोआब। फिर हमने क्या देखा, गंडक बागमती दोआब। फिर हमने क्या देखा, बागमती कमला दोआब। फिर हमने क्या देखा, कमला कोसी दोआब। और सबसे लास्ट में हमने क्या देखा, कोसी महानंदा दोआब, कोसी महानंदा दोआब, ठीक है। अब देखो दूसरा जो मैदान हमने देखा वो उत्तर बिहार के बाद हमने क्या देखा था, दक्षिण बिहार का मैदान। तो दक्षिण बिहार के मैदान में क्या क्या देखा था, सबसे पहला हमने, सबसे पहला क्या देखा था हमने, बोलो याद करो, शाहाबाद का मैदान याद है आप लोग को, मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया था शाहाबाद का मैदान। फिर क्या बताया था, तो मगध का मैदान, है ना। फिर क्या बताया था, टाल का मैदान, याद होगा शायद आप लोग को, अभी मैंने मैप भी दिखाया था, टाल का मैदान। फिर मैंने बताया था क्यूल का मैदान, और फिर सबसे लास्ट में मैंने बताया था चंदन का मैदान, चंदन का मैदान, ठीक है। तो इतने सारे आप देखेंगे कि इतनी सारी फिजियोग्राफी आपको बिहार के अंदर मिल जाएगी। अब देखो सबसे लास्ट में आपने देखा कि पर्वतीय भाग, तो पर्वतीय भाग का हमने देखा दो पार्ट, एक को कैमूर का पठार कहते हैं और दूसरे को छोटा नागपुर का। तो इसका भी क्लासिफिकेशन हम लोग कर लेते हैं। तो कैमूर का तो अकेला है, लेकिन जो आप छोटा नागपुर का पठार देखेंगे इसको भी स्थान विशेष के आधार पर कई भागों में बांटा गया है। जैसे सबसे पहला गया का पठार, गया का पठार। दूसरा आप देखेंगे तो राजगीर काफ़ी फेमस है, राजगीर का पठार। और तीसरा आप देखेंगे तो नवादा, क्यूल, बांका का पठार। ठीक है, तो इस तरीके से आप पूरे बिहार को क्या कर सकते हैं, पूरे बिहार के फिजियोग्राफी को डिकोड कर सकते हैं। पठार, या एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। सबसे ऊपर क्या हो गया, सबसे ऊपर क्या हो गया, पर्वतीय भाग, फिर क्या हो गया, मैदानी भाग, और मैदानी भाग के मैदानी भाग, और सबसे लास्ट में क्या हो गया आपको पठारी भाग। ठीक है, तो इस तरीके से हमने चीज़ों को क्या कर लिया, एक बार माइंड में बैठा लिया। अब रिवाइज करना हुआ कितना आसान हो जाएगा, आप चीज़ों को देखेंगे और आपके माइंड में एक मैप बन गया। अब देखो इससे दूसरे टॉपिक्स को हम लोग कैसे ऐड करेंगे। अगर आपको याद होगा या आपने ज्योग्राफी में कहीं पढ़ा होगा तो जो सबसे रॉक सिस्टम है, अब इसको हम लोग जोड़ते हैं किसके साथ, रॉक सिस्टम के साथ, चट्टान के जो सिस्टम है उसके साथ। आपको याद होगा कि जो सबसे पुराना रॉक होता है, इस पुराने रॉक को हम लोग बोलते हैं pre Cambrian rock, pre Cambrian चट्टान। चीजों को जोड़ना मैं सिखा रहा हूं, मैं पढ़ा नहीं रहा हूं पूरा डिटेल में, मैं आपको बस सिर्फ क्या बता रहा हूं कि कैसे चीजों को जोड़ना है। और प्री कैम्ब्रियन चट्टान जो है ये चार प्रकार के थे, आपको याद होगा। सबसे पहला जो था, सबसे पहला जो था उसको हम लोग बोलते हैं आर्कियन। आर्कियन क्लासेस में मैंने इसको डिटेल में काफ़ी पढ़ाया है। उसके बाद जो था उसको क्या कहते हैं, धारवाड़। थर्ड जो है उसको क्या बोलते हैं, कुडप्पा। और फोर्थ जो है वो क्या होता है, विंध्यन। अगर हम लोग देखें तो बिहार में प्री कैम्ब्रियन का जो रॉक है वो कैसे कहाँ पे मिलेगा, प्री कैम्ब्रियन टाइम, टाइम का जो रॉक है वो कहाँ पे मिलेगा। कॉन्सेप्ट समझना, सबसे पहले किसका फॉर्मेशन हुआ, प्री कैम्ब्रियन ईरा मतलब सबसे पहले इसका फॉर्मेशन हुआ है। और सबसे पहले फॉर्मेशन कहाँ कहाँ पे हुआ था, तो याद करो सिंहभूम का जो पठार था, मैंने आपको पढ़ाया होगा क्रेटॉन्स के बारे में। सबसे पहले जो फॉर्मेशन हुआ था वो किसका हुआ था, सिंहभूम के पठार का। और उसी सिंहभूम का पठार का ही विस्तार जो है वो छोटा नागपुर का पठार है, और उसी का जो विस्तार है वो बिहार में ये वाला जो छोटा नागपुर का जो पर्वत पादीय क्षेत्र है, या कि पर्वत पादीय नहीं उसको कगारी क्षेत्र कहेंगे, ये बिहार में कगारी क्षेत्र है। अब समझो, चूंकि वो सिंहभूम प्री कैम्ब्रियन ईरा में बना था, इसीलिए ये भी कब बना होगा, प्री कैम्ब्रियन ईरा में बना होगा, क्योंकि सिंहभूम का ही पार्ट है। तो सिंहभूम सबसे पहले बना था, पूरे वर्ल्ड में सबसे पहले बना था, इसलिए ये भी सबसे पहले बना, इसलिए इस रॉक सिस्टम को हम लोग क्या कहेंगे, आर्कियन रॉक सिस्टम कहेंगे। सबसे पुराना, जब सब पृथ्वी पर सबसे पहली बार ज्वालामुखी का उद्भेदन हुआ और एक क्रैटॉन का फॉर्मेशन हुआ, उस क्रैटॉन को हम लोग क्या बोलते हैं, आर्कियन रॉक सिस्टम बोलते हैं। तो ये सबसे पुराना हो गया आर्कियन। अब इस आर्कियन के बाद आपने पढ़ा होगा कि आर्कियन के अंदर क्या हुआ, अपरदन हुआ। आर्कियन के अंदर अपरदन हुआ धारबार, इसलिए बिहार में आपको आर्कियन रॉक सिस्टम मिलेगा और धारवाड़ रॉक सिस्टम भी आपको मिलेगा।
उसके बाद फिर जब उसमें अपरदन हुआ तो कुडप्पा, और फिर सबसे लास्ट में क्या बना, सबसे लास्ट में क्या बना तो आपको याद होगा विंध्यन। इसीलिए आप देखेंगे कि सबसे लास्ट में ये जो है ये आपको कौन से क्रम की चट्टान है, विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं, और ये वाला जो है वो कौन से क्रम की चट्टान है, आर्कियन क्रम की चट्टान। फिर कॉन्सेप्ट को मिलाते हैं। फिर क्या हुआ था, ये जो क्रेटॉन्स थे ये क्रेटॉन्स नॉर्थ की तरफ चलते हैं और टर्शियरी पीरा में, टर्शियरी ईरा में क्या होता है कि हिमालय का फॉर्मेशन होता है। तो चूंकि शिवालिक जो है वो किसका भाग है, हिमालय का भाग है, तो हिमालय का भाग होने के कारण इसका फॉर्मेशन कब होगा, टर्शियरी ईरा में। फॉर्मेशन कैसे हुआ है सो समझते हैं। सबसे पहले क्रेटॉन्स का फॉर्मेशन, और क्रेटॉन्स की सूचरिंग हुई है, क्रेटॉन्स आपस में जुड़े हैं। क्रेटॉन्स कुछ नहीं है, ज्वालामुखी का एक चट्टान है, ज्वालामुखी की संरचना, आधारभूत संरचना, जिसको ज्वालामुखी चबूतरा कह सकते हैं। और फिर जब क्रेटॉन्स आपस में मिलते हैं, नॉर्थ की तरफ चलते हैं, तो फिर यूरेशियन प्लेट से टकराव होने के बाद हिमालय का फॉर्मेशन होता है। और फिर हिमालय का फॉर्मेशन होने के बाद जो एक डिप्रेशन क्रिएट होता है, उस डिप्रेशन में लगातार अवसादों के निक्षेपण से मैदान का निर्माण होता है। तो आप देखेंगे कि तृतीयक काल में, तृतीयक काल में किसका फॉर्मेशन हुआ है, तृतीयक काल में हिमालय का फॉर्मेशन हुआ है, इसलिए यहां पर जो शिवालिक है वो इसका फॉर्मेशन जो होगा वो कौन सा होगा, तृतीयक काल में होगा, इसलिए इसको टर्शियरी रॉक सिस्टम बोलते हैं या तृतीयक संरचना बोलते हैं। और फिर आपको पता होगा कि इसके बाद अब शिवालिक के अंदर अपरदन हो गया, इसलिए ये नया हो गया, सबसे पुराना ये, उसके बाद ये, और फिर उससे नया ये, और फिर इसमें जब अपरदन होगा, जब इसमें टूट फूट होगी, तब फिर किसका फॉर्मेशन होगा, मैदान का। इसलिए मैदान जो है सबसे नया है। ये कौन सी संरचना है, चतुर्थ कल्प की संरचना है। तो कितना आसान है, दो चैप्टर खत्म हो गया आपका, आपको देखते देखते। अब इसको हम लोग किसके साथ कनेक्ट करते हैं, सॉइल के साथ कनेक्ट करते हैं। सो समझते हैं। आपने देखा कि इसी चैप्टर को हम लोग फिर से सॉइल के साथ कनेक्ट करते हैं, लेकिन तब तक पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले आपने देखा कि जो छोटा नागपुर का पठार है वो कौन सा, आर्कियन। उसके बाद आपने देखा कि जो कैमूर का पठार है वो कौन सा, तो वो हो गया आपको विंध्यन क्रम का। फिर आपने देखा शिवालिक, तो वो कौन सा हो गया, तृतीय कल्प का। और फिर आपने देखा मैदानी भाग, तो वो कौन सा हो गया, चतुर्थ कल्प। अब इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा हम लोग मैदान की तरफ लेकर जाते हैं, मृदा की तरफ लेकर जाते हैं। तो मृदा में समझो कि ये जो आपको मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया था कि भावर, याद होगा शायद आप लोगों को, है ना, भावर ये क्या होता है, पर्वतपदीय मृदा होता है, जो कि पर्वत के जस्ट दक्षिण में होता है। उसके बाद क्या, तराई, भावर, तराई, बांगर और खादर, याद होगा आप लोग को, मैंने अभी थोड़ा देर पहले बताया था। अब देखो पर्वत है, कॉन्सेप्ट समझना, पर्वत है और पर्वत के जस्ट दक्षिण में क्या होगा, जस्ट दक्षिण में क्या होगा, बड़े बड़े चट्टानी टुकड़े होंगे, भावर। तो इसलिए देखना पश्चिमी चंपारण में कौन सा सॉइल मिलेगा, भावर मिलेगा। इसी को पेडमंट सॉइल भी बोलते हैं इंग्लिश में, स्वैम्प सॉइल, तो भावर मिलेगा। उसके बाद देखना ये जो है पूरा का पूरा रीजन, ये रीजन कौन सा मृदा हो गया, तराई हो गया। जहां आप देखेंगे कि क्या है, जहां पर नदियों का बेसिन है, नदियां जहां से प्रवाहित हो रही हैं, वहां हर बार बाढ़ आएगा, और जब बाढ़ आएगा तो वो क्या हो जाएगा, खादर होगा, क्योंकि नया जलोढ़ है। और जहां बाढ़ नहीं आएगा वो क्या हो जाएगा, बांगर हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखेंगे कि ये वाला जो नदियों का जो रीजन है, इस नदियों के रीजन में आप देखेंगे, नदियों का जो रीजन है, इस रीजन में आप देखेंगे कि कौन सा सॉइल मिलेगा आपको, ज़्यादातर ज़्यादातर आपको आपको खादर सॉइल मिलेगा। आप कॉन्सेप्ट समझना। इसके अलावा जब जहां नदियां हैं, नदियां लगातार प्रवाहित हो रही है, वहां पर खादर सॉइल, और जहां बिल्कुल भी नदियां नहीं जा रही हैं वहां पर क्या, बांगर सॉइल। और इन दोनों के बीच का रीजन, जहां बांगर खत्म हो रहा है और खादर शुरू हो रहा है, उसके बीच का रीजन को ही हम लोग क्या कहते हैं, बल सुंदरी सॉइल कहते हैं। बालू की अधिकता होने के कारण उसको हम लोग कौन सी सॉइल कहते हैं, बल सुंदरी सॉइल कहते हैं। इसलिए आप देखोगे कि इसमें कई सारे ऐसे रीजन्स हैं जहां पर आपको कौन सा सॉइल मिलेगा, बल सुंदरी सॉइल मिलेगा। कॉन्सेप्ट समझो, फैक्ट आप ऐड कर लेना खुद से, ठीक है। सबसे पहले भावर, फिर क्या हुआ, तराई, फिर जहां नदियां पहुंच गई खादर, जहां नदियां बिल्कुल नहीं पहुंची बांगर, और दोनों के बीच का बल सुंदरी सॉइल, ठीक है। लोकेशंस मैं अभी नहीं बता रहा हूं, यहां से आप इसको डाउनलोड कर लेना, देख लेना। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो जो पुराना जलोढ़ था जिसको हमने यहाँ पर बांगर कहा था, उसी बांगर सॉइल को दक्षिणी बिहार में हम लोग क्या कहते हैं, करैल कैवाल सॉइल कहते हैं। तो चूंकि दक्षिणी बिहार में आप देखेंगे, दक्षिणी बिहार में आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा क्या नहीं आता है, बाढ़ नहीं आता है, इसलिए अधिकांश जो जगह मिलेगा, इस अधिकांश जगह पे आपको कौन सा सॉइल मिलेगा, करैल कैवाल सॉइल मिलेगा। और गंगा नदी जब बहती है तो वो अपने दक्षिणी हिस्से पे अवसादों का निक्षेपण करती है। एकदम 8 से 10 किलोमीटर के रेंज में आप देखेंगे कि अवसादों का निक्षेपण हो रहा है। और ये जो अवसादों का निक्षेपण हुआ है एकदम गंगा नदी जहां पर है उसके दक्षिण में, ये जो अवसादों का निक्षेपण हुआ है इसी को हम लोग कगारी सॉइल कहते हैं। कगारी सॉइल किनारे में है, इसलिए कौन सी सॉइल, कगारी सॉइल। अब समझो जहां टाल का क्षेत्र होगा वहां पर टाल का मृदा, और अन्य जगहों पे कौन सी मृदा होगी, अन्य जगहों पे कौन सी मृदा होगी, तो अन्य जगहों पे आपको करैल कैवाल सॉइल, जो कि क्या है, कोई नया सॉइल नहीं है, वो बांगर सॉइल है, जिसको भांगर भी कहते हैं। अब समझना, जैसे जैसे हम लोग दक्षिण की तरफ जाएंगे तो पठारी भाग आ रहा है, तो पठारी भाग आ रहा है तो क्या होगा, मैदान खत्म हो रहा है और पठार शुरू हो रहा है। कॉन्सेप्ट समझना है यहाँ पे, मैदान खत्म हो रहा है और पठार शुरू हो रहा है। तो मैदान से आपको क्या मिलेगा, मैदानी भाग में आपको क्या मिलेगा, बालू। और जैसे पठारी बालू का भाग मिलेगा, और जैसे पठारी भाग शुरू हो रहा है वहां पर आपको क्या मिलेगा, पत्थर मिलेगा। दोनों को मिला दो तो जहां मैदानी भाग खत्म हो रहा है और पठारी भाग शुरू हो रहा है, बालू प्लस पत्थर, दैट इज बलथर। बालू और पत्थर दोनों को मिला लो तो यहाँ से कौन सा सॉइल बन जाएगा? बलथर सॉइल, जहाँ पर आपको बालू की भी अधिकता होगी और पत्थर की भी। बालू खत्म हो रहा है और पत्थर शुरू हो रहा है, इस दोनों के बीच का जो एक ट्रांजिशनल सॉइल है, इस ट्रांजिशनल सॉइल को हम लोग कौन सा सॉइल कहते हैं? बलथर सॉइल कहते हैं। अब यहाँ पर दो अलग अलग भाग हैं, एक क्या है, एक जो भाग है वो है आपको कैमूर का पठार और दूसरा छोटा नागपुर का पठार। तो छोटा नागपुर का पठार है तो पठारी भाग में आपको पता होगा, मैंने पहले भी कभी ना कभी पढ़ाया होगा कि यहाँ पर लाल पीली मृदा मिलती है। और जब छो-, छोटा ये, अ, कैमूर का पठार है, इस कैमूर के पठार में आपको पता होगा कि, अ, चूना पत्थर की अधिकता है, लोहे का अंश कम है क्योंकि अवसादी चट्टान है तो लोहे का अंश कम है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ कौन सा सॉइल मिलेगा? लाल मृदा मिलेगा। तो ये आपका पूरा हो गया, खत्म हो गया। तो देखो कितना आसानी से हमने चैप्टर्स को क्या कर लिया, मर्ज कर लिया, एंड हाफ एन आवर में हमने आधा ज्योग्राफी बिहार का कंप्लीट कर लिया। और 10 से 15 मिनट में आप इसके फैक्ट्स पढ़ सकते हो। अगर आपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लिया है, चीज़ों को एक तरीके से एमलगमेट कर लिया है, चीज़ों को जोड़ना सीख गए हो, तो आप बहुत आसानी से चीज़ों को क्या कर पाओगे, मर्ज कर पाओगे और चीज़ों को सीख पाओगे। तो आई होप आपको आज के सेशन से कुछ प्रॉफिट मिला होगा, कुछ आपने, आपने सीखा होगा कि कैसे रिवीजन करना है। अगेन मैं आप लोगों को बता दूं, ये एक डिस्क्लेमर समझ लो कि ये लेक्चर नहीं था मेरा, ये मैं बस आपको ये सिखा रहा था कि आपको कैसे चीज़ों को कनेक्ट करना है, ठीक है, सब्जेक्ट्स को, टॉपिक्स को कैसे कनेक्ट करना है और कैसे कम से कम समय में रिवाइज करना है। क्योंकि आप देख रहे होंगे ये जो पूरा समय है, ये पूरा समय सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करने का समय। मैं डेली बोल रहा हूँ और मैं डेली बोलता रहूँगा कि ये पूरा समय रिवीजन करने का समय है और चीज़ों को कनेक्ट करके रिवीजन करने का समय है। अगर आपने इससे पहले ये जो मैंने पढ़ा है, इससे पहले अगर आपने क्या किया होगा कि अगर आपने मैप देख लिया होगा लोकेशंस का, कि डिस्ट्रिक्ट्स का मैप देख लिया होगा, तो आपको सिमिलर जैसे ही आपने यहाँ देखा, अच्छा ये पश्चिमी चंपारण है, जैसे ही आपने देखा पश्चिमी चंपारण आपको समझ में आ गया होगा। तो चीज़ों को बस कनेक्ट करते जाना है। इसी में बोलोगे तो मैं वेजिटेशन भी आपको बता दूंगा कि कैसे वेजिटेशन है, ये वनस्पति कैसे इससे जुड़ा हुआ है। दो मिनट और सुन लो, मैं वनस्पति के बारे में बता देता हूँ। कहाँ पे वनस्पति मिलेगा, फॉरेस्ट कहाँ मिलेगा, सो बताओ मुझे, फॉरेस्ट कहाँ पे मिलेगा? जहाँ पर वर्षा की मात्रा ज़्यादा होगी। और वर्षा की मात्रा जो है वो आपको पता होगा कि बिहार में जो वर्षा होती है वो कहाँ से होती है, दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है, ठीक है। तो इस साइड जो बंगाल की खाड़ी शाखा है उससे होती है। तो यहाँ पर पूर्व की तरफ जो वर्षा की मात्रा होती है ज़्यादा होती है और पश्चिम की तरफ वर्षा की मात्रा क्या होती है, कम होती है। उत्तर की तरफ वर्षा, क्योंकि ये हिमालय से टकराकर वर्षा होता है, तो उत्तर की तरफ वर्षा की मात्रा ज़्यादा होती है, दक्षिण की तरफ कम होती है। तो जहां वर्षा की मात्रा ज़्यादा होगी वहां पर डेंस फॉरेस्ट होगा। लेकिन पूरे 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा होती नहीं है बिहार में, तो इसलिए आपको यहाँ पर कौन सा फॉरेस्ट मिलेगा, पर्णपाती वन मिलेगा। और पर्णपाती में भी जहां वर्षा ज़्यादा 120 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा, 120 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा, वहां पर आर्द्र पर्णपाती, और 120 सेंटीमीटर से कम वर्षा वहाँ पर शुष्क पर्णपाती। देखो कितना आसान है। अब देखो इस, इस रीजन में वर्षा की मात्रा ज़्यादा होगी कि नहीं होगी, क्योंकि वर्षा इधर से होता है तो वर्षा की मात्रा ज़्यादा होगी तो यहाँ पर क्या होगा, आर्द्र पर्णपाती। और यहाँ पर वर्षा की मात्रा कम होगी कि नहीं होगी, बिल्कुल कम होगी, क्योंकि वर्षा ऐसे आएगा और ऐसे आएगा, ठीक है, इस, इस, ए, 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 मतलब पूर्व से पश्चिम की तरफ, तो निश्चित रूप से यहाँ पर वर्षा की मात्रा कम होगी। और जब वर्षा की मात्रा कम होगी तो यहाँ पर कैसा, कैसा मृदा, यहाँ पर कैसा वनस्पति, शुष्क पर्णपाती। तो इस तरीके से चीज़ों को कनेक्ट करना है और कनेक्ट करके पढ़ना है, रिवीजन इसी तरीके से करना है, ठीक है। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा, आपका बहुत ज़्यादा मैं टाइम नहीं लूँगा और इसी तरीके से चीज़ों को आगे करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आपको जो भी टॉपिक्स लगे कि आप कि इसके ऊपर लेक्चर होना चाहिए तो मैं डेफिनेटली उसको लेकर आऊँगा। और मैं, मेरा ये प्रयास होगा कि आप सभी के समक्ष मैं करंट अफेयर्स की सीरीज़ लेकर आऊँ और करंट अफेयर्स के थ्रू कम से कम 500 क्वेश्चंस के थ्रू मैं सारे मंथ के करंट अफेयर्स आपको डिटेल में एनालिसिस करा दूँ। टिल देन आप पढ़ते रहिए, लगातार रिवाइज करते रहिए और हमारी टीम PERFECTION IAS की तरफ से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आप लोग अच्छा करें। All the best, thank you.